हेलो प्यारे बच्चों बच्चों आज की वीडियो में हम क्लास फिफ्थ की इंग्लिश की worksheet number 8 का रिवीजन करेंगे। इस वर्कशीट में रिवीजन करेंगे हम लेसन नंबर 8 का my elder brother. तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। Read the story and answer the following questions. यहाँ पर एक स्टोरी है, उसे रीड करें और उसके बाद क्वेश्चंस के आंसर दें। देखते हैं बच्चों, स्टोरी है द थ्रस्टी क्रो, प्यासा कौवा। It was a hot day, ये गर्मी का दिन था। A crow was very thirsty, एक कौवा बहुत प्यासा था। He looked for water here and there, उसने इधर उधर पानी के लिए देखा। एट लास्ट, और अंत में, he saw a pot of water, उसने पानी का एक बर्तन देखा। But there was very little water in the pot, लेकिन उस बर्तन में बहुत कम पानी था। He thought of a plan, उसने एक योजना सोची। He collected some stones, उसने कुछ पत्थर इकट्ठे किए। And threw them one by one into the pot, और उन्हें उस पॉट में डालना शुरू किया। The water came up, पानी ऊपर आ गया। The crow drank the water, कोए ने पानी पिया। And flew away feeling happy, और खुश होता हुआ उड़ गया। Now question is who was thirsty, प्यासा कौन था? Answer is a crow was very thirsty, एक कौवा प्यासा था। Next question is how was the day, दिन कैसा था? It was a hot day, ये एक गर्मी का दिन था। Next is what did the crow see, कोए ने क्या देखा? Answer is the crow saw a pot of water, कोए ने एक पानी का बर्तन देखा। Next question is what did the crow collect, कोए ने क्या इकट्ठा किया? The crow collected some stones, कोए ने कुछ पत्थर इकट्ठे किए। Next question is how was the crow feeling, कौवा कैसा फील कर रहा था? The crow was feeling happy, कौवा अब खुशी महसूस कर रहा था। Now question is underline the name the nouns in the following sentences. यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, उनमें जो नाउन है उनको नेम भी लिखना है और उन्हें अंडरलाइन भी करना है। सबसे पहले देखते हैं noun. A noun is a person, place, animal और थिंग। नाउन क्या चीज़ें होती हैं? किसी भी पर्सन का नाम, किसी भी जगह का नाम, एनिमल का नाम या कोई भी थिंग हो उसका नाम, उसे नाउन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि राजू, बॉल, कैट, स्कूल, ये सभी चीज़ें क्या हैं? नाउन हैं। नाउन में अब प्रकार होते हैं, जैसे उसी में है एक abstract noun, something that you can not perceive with your five senses. जो चीज़ें आप अपनी फाइव सेंसेस से नहीं प्राप्त कर सकते उसे अब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं। जैसे कि बिलीफ, बिलीफ को पकड़ नहीं सकते, लव, लव को भी नहीं छू सकते, प्राइड, हैप्पीनेस, जो हमारी फीलिंग्स होती हैं उन्हें हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं। तो देखते हैं, फर्स्ट है सनी इज प्लेइंग बास्केटबॉल. इसमें नाउन क्या है? सनी और बास्केटबॉल, ये जो है नाउन है। नेक्स्ट है Taj Mahal is at Agra. Taj Mahal कहाँ है? आगरा में है। तो इसमें नाउन कौन कौन सी है? ताजमहल और आगरा। नेक्स्ट है my bag is full of books. मेरा बैग जो है वो बुक से भरा हुआ है। तो इसमें क्या क्या है? माई बैग एंड बुक्स, क्या है? नाउन है। नेक्स्ट है the cup is on the table. तो इसमें नाउन क्या क्या है? Cup and table. नेक्स्ट है India has a tree colour flag. India का फ्लैग कैसा है? तीन रंग का है। तो इसमें कौन कौन सी है noun? India and flag. Next है my cat loves its kitten. मेरी जो कैट है वो अपने किटन से बहुत लव करती है। तो इसमें नाउन क्या है? My cat and kitten. Next है our family has a fondness for music. मेरी फैमिली को म्यूजिक बहुत पसंद है, यानी कि वो म्यूजिक के बहुत शौकीन हैं। तो इसमें नाउन है our family and fondness और म्यूजिक। नेक्स्ट है my classroom is very big. तो इसमें क्लासरूम क्या है? ये नाउन है। नेक्स्ट है Mrs Gupta is my maths teacher. इसमें क्या क्या है noun? Mrs Gupta, teacher and maths. तो इन पर आपको अंडरलाइन करना है। नेक्स्ट है honesty is the best quality. इसमें नाउन क्या है? Honesty and quality. Now question is read the lines from the story and answer the following questions. अब यहाँ पर एक स्टोरी दी गई है, इसे पढ़िए और क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। मुन्ना, मुन्ना कहता ओ भैया there is a big mela in the village today. आज गांव में एक बड़ा मेला है। Should we go? क्या हमें जाना चाहिए? भैया कहता है have you ever seen me going to a fair और going to watch a cricket और हॉकी मैच? क्या तुमने कभी मुझे किसी भी मेले में या क्रिकेट मैच को या हॉकी मैच को देखने जाते हुए देखा है? I don't go near them. मैं वहाँ नहीं जाता हूँ। Do you expect to pass? क्या तुम पास होने की आशा करते हो? If you waste your time playing all the time, यदि तुम सारे दिन खेलने में वेस्ट करोगे तो। I prefer to study a book. मैं एक किताब पढ़ना पसंद करूँगा। You are simply wasting father's hard earn money. तुम तो पैसे वेस्ट कर रहे हो जो कि हमारे फादर ने बहुत मेहनत से कमाए हैं। Munna starts crying on being scolded. Munna जो है डांटे जाने पर अपने भाई से रोना शुरू कर देता है। एंड सॉबिंग साउंड्स वाह वाह बाबा who who are heard, और वो सुबकियां लेने लगता है। The above scene is from the story. ये जो ऊपर का दृश्य है वो स्टोरी से है। My elder brother shows the relationship between two brothers. ये जो स्टोरी है दो भाइयों की रिलेशनशिप को दिखाती है। And how they support each other, वो एक दूसरे को कैसे सपोर्ट करते हैं। Question is who is the writer of the story my elder brother. My elder brother जो स्टोरी है उसके राइटर कौन है, किसने लिखा है? So answer is the story is based on बड़े भाई साहब। ये जो स्टोरी है वो बड़े भाई साहब स्टोरी पर बेस्ड है, उसके आधार पर है। रिटन बाय मुंशी प्रेमचंद, जो कि मुंशी प्रेमचंद के द्वारा लिखी गई।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, do you think we waste time? आपको क्या लगता है कि हम अपना समय बर्बाद करते हैं? If we do not take out time to study, यदि हम अपना टाइम जो है वो स्टडी को नहीं देते हैं। आंसर है no, we don't think so, हम ऐसा नहीं सोचते। Next is hard work is the secret to do well in life. जो हार्ड वर्क है वो जीवन में अच्छा काम करने का एक सीक्रेट होता है। What is your secret? आपका क्या सीक्रेट है? That helps you to do well in your life, जो आपके जीवन में आपको अच्छा करने में मदद करता है। Answer is our secret is studying with time table. एक टाइम टेबल के साथ पढ़ना ही हमारा सीक्रेट है। बच्चों, यदि आपका कोई डिफरेंट सीक्रेट है तो आप यहाँ पर उसे लिख सकते हैं। Next question is a time table is a plan of the time. Time table जो है टाइम का एक प्लान होता है। When particular things events are to take place, जब हमें कुछ चीज़ें बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम पर करनी होती हैं। Let's make one right now, अब हम एक बनाएंगे। Try to include your study time and play time both. अब आप जो ये टाइम टेबल बनाएंगे उसमें अपना स्टडी टाइम भी ऐड करेंगे और कब आप खेलते हैं उस टाइम को भी। तो बच्चों, ये जो टाइम टेबल है वो आपको स्वयं रेडी करना है। Now question is letters to friend and close family are written in the same way as you speak to them. जो फैमिली मेम्बर्स हैं या फ्रेंड्स हैं उन्हें जब लेटर लिखते हैं तो बिल्कुल ऐसे ही लिखते हैं जैसे हम बातचीत करते हैं। Write a letter to your friend और रिलेटिव। अब आपको एक लेटर लिखना है अपने मित्र को या अपने किसी भी रिलेटिव को इन अनदर सिटी, किसी और सिटी में जो रह रहा है, टेलिंग हिम ये बताते हुए कि about your studies during COVID nineteen pandemic. Covid nineteen महामारी के दौरान आपकी स्टडी कैसी है ये बताने के लिए आपको अपने फ्रेंड या रिलेटिव को एक लेटर लिखना है। तो कैसे लिखेंगे? सबसे पहले एड्रेस लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पर अपने फ्रेंड का नाम लिखेंगे जैसे कि डियर राहुल। उसके बाद लिखना है आपको I am fine, मैं सही हूँ, and you to be the same during this pandemic, तो आप भी वैसे ही होंगे। I felt boring for few days in lockdown, जब लॉकडाउन लगा तो मुझे कुछ दिन तक बहुत ही बोरिंग फील हुआ। बट इट टर्न इंटरेस्टिंग, लेकिन ये बहुत ही इंटरेस्टिंग हो गया when my online classes started, जब मेरी ऑनलाइन क्लासेस शुरू हुई। Now I am enjoying my online classes, अब मैं अपनी ऑनलाइन क्लासेस इंजॉय कर रहा हूँ या कर रही हूँ। एंड होप यू टू, और आशा करता हूँ या करती हूँ कि आप भी इंजॉय कर रहे होगे। नीचे क्या लिखना है आपको? योर फ्रेंड सुमित, यहाँ पर आपको अपना नेम लिखना है। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.